तेंशन और भाग दोड़के चलते लोग हसना भूलते जा रहे हैं ऐसे में वाइरल नमा का यही प्रयास रहता है कि हम बीच बीच में ऐसे फणी और मज़ेदार वीडियो जो आपको हसा कर आपकी टेंशन भूला दे इसी कड़ी में हम अब तक फणी डांस के तीन पार्ट ला चुके हैं फणी डांस के पार्ट फोर में हम कुछ ऐसे नमुनों के फणी डांस दिखाएंगे जिनने देखकर आप हस्ते हस्ते लोटपोट हो जाएंगे ये वीडियो शुरू करने से पहले हमारे नए वीवर्स चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दें तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो रेलवेर प्लाटफॉर्म पर दीदी का धुँअधार डांस देखकर आप भी सोच रहे होगे कि नाच रही हैं या इधर से उधर भाग रही हैं अब इनको कौन समझाए कि ऐसे नाचने से आस पास के लोगों को परेशानी हो रही है कौन ही हैं लोग कहां से आते ही अब इस लड़के को देखकर हैरान मत होईएगा ये गर्दन हिला हिला कर नाच रहा है बले ही इसका स्टाइल सबसे हटके है लेकिन इसका डांस है बड़ा मज़ेदार गर्दन हिलाओ डांस के बाद अब आपको और भी मज़ेदार कूकर डांस दिखाने जा रहे हैं जिसमें कूकर की हवा भर जाने के बाद और सीटी बजने से पहले की सिचुएशन को इस बंदे ने डांस के जरिये दिखाया देखकर आप तो हस्ते हस्ते लोटपोट होने वाले हो हेलन के गाने पर जुमती दादी के एनरजी और डांस स्टेप्स दोनों दमदार है बले ही दादी के उम्र साथ से उपर है लेकिन इनके लटके जटके 21 साल की लटकियों से कम नहीं है फ्रेंड्स डांस वो कला है जिसमें कॉन्फिडेंस का हुना बहुत ही जरूरी है ऐसे कॉन्फिडेंस से भरपूर इस ताउ का डांस देख आपको खूब मजा आने वाला है देखे तो ताउ कैसे ठुमक ठुमक कर नाच रहे हैं इस उम्र में ऐसे ठुमके तो गजब का कहट आ रहे हैं इनको यू नास्ते देख ताई आकर इन्हें मना करती है कि कहीं कमर वमर लचक गई तो बुड़ापे में मुश्किल हो जाएगी लेकिन चच्चा कहां मानने वाले थे ताई को इग्नोर करके फिर से मटकने लगे यहां डोल पर नास्ती पडोसन को देख चच्चा से राहा नहीं गया और कूद पड़े मैदान में पहले तो लड़के ने आकर उन्हें वहां से हटने को कहा लेकिन चच्चा नहीं माने अपने पती को ऐसे दूसरी औरत के साथ उचल उचल कर नाचते देख मारे जलन के चाची ने औरत को वहां से हटा खुद ही चच्चा के साथ नाचना शुरू कर दिया बेचारे चच्चा चाची ने तो मोई मोई कर दी म्यूजिक चीज ही ऐसी है सुनते ही पैर अपने आप थी रखने लगते हैं ऐसा ही इस सफाई करमचारी के साथ हुआ रास्ते में किसी शादी में सूफी म्यूजिक सुनते ही बंदा खूद पड़ा मैदान में जूम कर नाचने के बाद दौरता हुआ अपनी गाड़ी के पास चला गया यहां ये बंदा क्रिकेट डांस कर रहा है बौलिंग से लेकर बैटिंग तक के सभी स्टैप्स और फिर हावा में शौट खेलना इसके बाद कैच पकड़ने तक के सारे स्टैप्स बड़े ही रौमाचक हैं और फिर उंगली उठा कर आउट का इशारा भी करता है इस अनोखे डांस को देखने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि इस डांसर को IPL के लिए चुन लेना चाहिए क्रिकेट डांस के बाद अब आपको दिखाने जा रहे हैं गर्दन डांस इस अजीबो गरीब डांस में बंदा सिर्फ गर्दन का इस्तमाल करते हुए डांस कर रहा है जबकि म्यूजिक के साथ वो अपने हातों और पैरों को बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा ये अंकल गोविंदा को कॉपी करने की कोशिशों में लगे हैं इनके एक्स्प्रेशन से लेकर डांस टैप तक कॉपी करने में पूरा जोर लगा रहे हैं ऐसे टैलेंटेड डांसर हर मौसम के डांस करते हैं जैसे ये दीदी बारिश में थम के बरस पर कमर्या हिलाना शुरू ही करती है तब ही दीदी का पैर फिसल जाता है और दीदी धड़ाम से गिर जाती है इसी तरह ये दीदी भी तो पतली कमर्या पर नाश्टे नाश्टे अपने ही बंफुडवा बैठी अब ज़रा इस डांस पर नज़र डालिए क्यों खा गए ना दोका एक बार की तो हम भी दोका खा गए कि मोदी जी तो डांस कर रहे है लेकिन आप मत खाईए क्योंकि ये मोदी जी के डुपलिकेट है जो स्टेज पर नाच रहे है चाहे वो बच्चे हो या बड़े सभी में कोई न कोई टैलेंट तो छिपा ही होता है और जब उन्हें अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिलता है तो वे इससे पीछे नहीं हटते इन लोगों को देखकर कुछ ऐसा ही लग रहा है म्यूजिक बचते ही इनके अंदर का डांस टैलेंट खूट पड़ता है फिर ऐसे वैसे जैसे भी आए स्टैप करने लगे अब किसी को इनका डांस पसंद आए या ना आए इनको तो अपना टैलेंट दिखाना है भरपूर एनर्जी के साथ इस आंटी के परफेक्ट पंजाबी स्टैप्स आपको हैरान कर देंगे इस उम्र में इतनी एनर्जी साथ में नाच रही लड़किया भी इनसे पिछड गई है आंटी आप तो सूपर से भी उपर निकली दोस्तों ये वीडियो बनाने में हमें कई दिनों की महनर लगती है तब जाकर ये वीडियो तयार हो पाता है इसलिए इन वीडियो को देखकर हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें और अगर आप हमारे वीडियो दिल से पसंद करते हैं तो हमें सूपर थैंक्स देकर सपोर्ट भी कर सकते हैं यहां स्ट्रीट डॉग को मौका मिला तो इसने भी अपनी स्ट्राइल में नाचना शुरू कर दिया ये क्या है? बले ही इसे कोई भी ना देखे लेकिन नाच कर तो मज़े ये बिलेगा अपने मालिक को ताली बजा कर नासते देख उसका कुत्ता भी मूँसे आवाजे निकालते हुए गमर्या हिला हिला कर मालिक की ताल में ताल मिलाने लगा ये डॉगी भी अपना डांस वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है ट्राइपॉड पर लगे मोबाइल के कैमरे को आन करके उसके सामने तरह तरह के स्टेप्स करता ये प्यारा सा डॉग बहुत क्यूट लग रहा है वैसे आपको डॉग का ये डांस वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा अब जो डांस दिखाने जा रहे हैं वो सिर्फ डांस नहीं है बलकि इसके स्टेप्स आपको हेल्दी रखने में बहुत काम आने है ये डांस वीडियो डायरेक्टर्स द्वारा बनाया गया है जिसमें ये डांस के माध्यम से हेड़ वाश के सेवन स्टेप्स एक के बाद एक एक्शन्स करके बताई गए है क्यों? है ना ये हेल्दी डांस अब आपको एक यूरोपियन डांस दिखाने जा रहे हैं जिसको हेकेंड डांस कहा जाता है इसको करने के लिए बंदे में फुल एनरजी होनी जरूरी है क्योंकि इस डांस के स्टेप्स बड़े फास्ट होते हैं पहले आप इसके स्टेप्स देखिए फिर बताईए कि आप इसको ट्राई कर सकते हैं क्या? नहीं ये कोई ऐसा वैसा डांस नहीं है ये बंदा पानी के अंदर मून वॉक कर रहा है सच पूछो तो ऐसा करना हर किसी के बस की बात नहीं है इस बंदे की परफॉर्मेंस के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों अभी तो पार्टी शुरू हुई है अरे अरे ये क्या? यहां तो पार्टी शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई कोई बात नहीं मैडम जी नेक्स टाइम फिर से ट्राई करना यह आँटी तो डांस करने के लिए इतनी उताबली हुए जा रही है कि म्यूजिक शुरू होते ही चिलाते हुए ऐसा फुर्तिला डांस करती है कि आसपास बैटे लोग डर जाते है अरे आँटी अराम से देखने वाले कहां बागे जा रहे है ताउ का दमाकेदार डांस तो बड़ा ही मजेदार है ताउ ने डीजे पर कमरिया हिला हिला कर ऐसे ठुमके लगाए कि सब को हिला कर ही रख दिया क्या बात है ताउ क्या डांस किया है मजा ही आ गया कई लोग डांस वीडियो बनाने के चकर में मुसीबत में फस जाते हैं यहां ये लड़का जैसे ही उचलता डांस टैप करने लगा वैसे ही इन अंकल से टकरा गया फिर तो अंकल ने इसकी वाट ही लगा दी अरे अंकल जी अब छोड़ो भी माफ कर दीजिये न इस अंकल जी ने शादी में आँटी बन कर जोड़ डांस किया वो देखकर बड़ा मज़ा आने वाला है ऐसे लटके जटके देखकर तो आप भी बोल पड़ेंगे कि वाँ अंकल वाँ आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और हाँ इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल न भूले मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो